हेलो बच्चों, स्वागत है एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा चौथी जो भाषा भारती आपका एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का संपूर्ण सॉल्यूशन के साथ इस, इस वीडियो में बताने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको क्या बताएंगे, फर्स्ट चैप्टर बताएंगे और आपको देखिएगा हम डे बाय डे सभी सॉल्यूशन बताते जा रहे हैं जो आपकी न्यू बुक आई उसके। आपको यहाँ पर जो पूरे आपके चैप्टर दिए गए हैं ट्वेंटी टू चैप्टर, सभी के पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे आपको। बस आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। आज के इस वीडियो में हम आपको पाठ एक प्रार्थना ये वाला चैप्टर का सॉल्यूशन बताने वाले हैं और साथ में हम इसकी आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कराएंगे। तो बच्चों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। चलिए देख लेते हैं फर्स्ट चैप्टर के यहाँ पर क्वेश्चन। तो यहाँ पर सबसे पहला पूर्व तैयारी दिया गया है, ये आप देख लीजिएगा, ये आपका फर्स्ट चैप्टर है प्रार्थना, ठीक है। यहाँ देखिए, कभी किसके जल पवन अन्न माटी में पलता है, कभी किसके जल पवन अन्न माटी में पलता है, तो किसके में पलता है, ये भारत के पलता है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा है, प्रभु तेरा उपकार की मैं भारत में रहता हूँ, रेखांकित शब्द का विलोम है, प्रतिकार, सत्कार, उपकार या अधिकार। देखिएगा जो उपकार है उसका अपकार हो जाएगा, राइट आंसर भी हो जाएगा आप लोगों का। तो इस तरीके से आपको करना है। अति लघु उत्तरीय प्रश्न की तरफ बढ़े, देखिएगा हमें अपने विद्यालय की प्रार्थना कब करनी चाहिए, तो हमें अपने विद्यालय की प्रार्थना कब करनी चाहिए, तो साढ़े दस बजे करनी चाहिए, ये आपको यहाँ पर राइट आंसर लिखना होगा। दूसरा प्रश्न नंबर है चौथा कि वह कौन था जिसने देश को आज़ाद कराने का सपना देखा था, तो यह महात्मा गांधी यानी बापूजी थे। देखिए अभी अभी जो रिसेंटली दो अक्टूबर को महात्मा गांधी जयंती भी थी, तो आप सभी ने स्कूलों में मनाई भी होगी, स्वच्छता अभियान भी चलाया गया था इसी अकॉर्डिंग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच है, यदि पूजा करने वाले को पुजारी कहते हैं तो सेवा करने वाले को क्या कहते हैं, क्योंकि सेवा करने वाले को सेवक कहते हैं। क्या कहते हैं, सेवा करने वाले को अपन सेवक कहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छः दिया गया है कि हे हंसवाहिनी ज्ञानदायिनी अम्बे विमल मत दे, इस पंक्ति में किसकी आराधना की गई है, तो इस पंक्ति में माँ सरस्वती की आराधना की गई है। किसकी की गई है, इस पंक्ति में माँ सरस्वती की आराधना की गई है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी आप लोग याद करिएगा। प्रश्न क्रमांक सात है कि प्रार्थना कविता में कवि ने किन किन को अपना सगा माना है, तो किन किन को अपना सगा माना है, तो देखिएगा यहाँ पर प्रार्थना कविता में कवि ने मातृभूमि की प्रकृति, पुरुष, पशु सबको अपना सगा माना है। तो यहाँ पर आप ये नाम ध्यान रखिएगा, प्रकृति, पुरुष, पशु, तो एक क्योंकि ये इंपॉर्टेंट, अगर भूल जाओगे तो आपका नंबर कट जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ है, हमें अपने देश के लिए क्या करना चाहिए, तो हमें अपने देश के लिए देश प्रेम का भाव रखना चाहिए व देश की उन्नति के लिए कार्य करना चाहिए। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी आपको यहाँ पर लिखना अवश्य होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, यहाँ पर दिया गया है कि अपने आराध्य की आराधना करने से क्या लाभ है, तो अपने आराध्य की आराधना करने से मनुष्य अधिक सुख शांति पाता है। तो उस तरीके से बच्चों इस क्वेश्चन को भी आपको लिखना होगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस दिया गया है कि मेरी मातृभूमि है, मैं भारत का योग्य बनूं, इस पंक्ति में, इस पंक्ति से आप क्या समझते हो, अपने शब्दों में लिखिए। देखिएगा आपको इसका उत्तर लिखना है कि भारत मेरी मातृभूमि है, मैं इसकी रक्षा के लिए योग्य बनना चाहता हूँ। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को आपको लिखना होगा। चलिए अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की बात करें, यहाँ पर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पहला प्रश्न दिया, क्वेश्चन नंबर ग्यारह दिया गया है कि मातृभूमि से आप क्या समझते हैं, इससे संबंधित कोई एक कविता लिखिए। देखिए मातृभूमि का अर्थ क्या हो जाता है, हमको उत्तर आपको लिखना है कि हमारी जन्मभूमि जहाँ हम जन्म लेते हैं और रहते हैं, मुझे अपनी मातृभूमि भारत पर गर्व है। तो कविता आप कौन सी लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिएगा, मातृभूमि की माटी चंदन आओ तिलक लगाएं, इस माटी में जन्म लिया ये सोच के हम इतराएं, वीरों की पावन धरती को आओ शीश झुकाएं, इस माटी में जन्म लिया ये सोच के हम इतराएं। तो बच्चों इस तरीके से आपको ये यहाँ पर लिखना होगा। या जो आपका क्वेश्चन नंबर बारह है कि प्रार्थना कविता में पाठ, कविता पाठ से आपने क्या सीखा, उसे अपने शब्दों में लिखिए। तो बच्चों देखिए यहाँ पर प्रार्थना कवि पाठ से हम प्रभु की प्रार्थना करते हैं, जिसे हम सुख शांति का अनुभव प्राप्त कर, प्राप्त होता है। हमने प्रकृति, पुरुष, पशु सबको अपना बनाना सीखा है एवं प्रकृति का अनुभव किया है एवं अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए सब कुछ करने के लिए भाव जागृत किया है। तो उस तरीके से इस क्वेश्चन को हमने देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर टू का संपूर्ण सॉल्यूशन देखने वाले हैं। बच्चों अगर इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप अभी व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसकी लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन दी गई है, वहाँ से जाकर चेक कर लीजिएगा और आप लोग टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।